देखिए, मोहनलाल सीट महत्वपूर्ण भी है और ख़ासतौर से लखनऊ शहर के चारों तरफ है बनी है, महत्वपूर्ण सीट है और यहाँ से एक बड़ा संदेश जाएगा। हमें INDIA गठबंधन ने उतारा है और ख़ासतौर से समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय Akhilesh Yadav ने बड़ा सोच समझ उतारा है। निश्चित तौर पर हम जीतेंगे।
4PM news network में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं क्षितिजकांत। uttar pradesh की बात करें तो प्रधानमंत्री की कुर्सी का रास्ता uttar pradesh से ही होकर गुजरता है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण सीट लोकसभा की राजधानी लखनऊ हो जाती है और मोहनलालगंज हो जाती है, क्योंकि विधानसभा लखनऊ में ही है। लेकिन सबसे बड़ी बात करें मोहनलालगंज सीट की, तो मोहनलालगंज सीट से समाजवादी पार्टी ने अपना प्रत्याशी आरके चौधरी को उतारा है। और बीते समय की बात करें तो 2014 में 3,09,858 वोट से बहुजन समाज पार्टी से दूसरे नंबर पे थे। और उसके बाद अगर 2019 के लोकसभा चुनाव की बात करें तो आरके चौधरी तीसरे नंबर पे होते हैं 60,061 वोट पा करके, और कौशल किशोर दोनों बार पहले नंबर पे। इस बार 2024 का लोकसभा चुनाव काफी रोचक इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इंडिया अलायंस ने एक जबरदस्त समीकरण पूरे uttar pradesh की बात करें और या देश की बात करें बना रखा है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा uttar pradesh से होकर गुजरती है और उसी समय आपने देखा Akhilesh Yadav ने मंच भी साझा किया था, तो एक साथ एक मंच पर समाजवादी पार्टी और कांग्रेस मिलकर लड़ने जा रही है। और हमारे साथ इस समय आरके चौधरी जी हैं। मोहनलालगंज सीट काफी महत्वपूर्ण हो जाती है और ऐसी सीट है, इस समय चुनौती कैसी देख रहे हैं?
देखिए, मोहनलाल सीट महत्वपूर्ण भी है और ख़ासतौर से लखनऊ शहर के चारों तरफ है। लोकसभा सीट लखनऊ के चारों तरफ उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम बिल्कुल सर्किल बना के बनी है, महत्वपूर्ण सीट है और यहाँ से एक बड़ा संदेश जाएगा। हमें INDIA गठबंधन ने उतारा है और ख़ासतौर से समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय Akhilesh Yadav ने बड़ा सोच समझ उतारा है। निश्चित तौर पर हम जीतेंगे।
इस सीट को लेकर पहले थोड़ा सा गहमा गहमी भी हुई थी आप ही के पार्टी में ही, और उसके बाद बात करें जब प्रत्याशी उतार दिया तो माहौल क्या देखा आपने जब उतरे पब्लिक के बीच में?
मुझे लगता है गहमा गहमी कभी नहीं थी। मनीष सीएल वर्मा जी इस सीट को तैयार किए थे और उन्होंने ही प्रस्ताव किया कि मैं अपना नाम वापस लेता हूं और मैं मोहनलालगंज सीट से इलेक्शन लड़ने के लिए समाजवादी पार्टी के टिकट पे मैं श्री आर के चौधरी नाम प्रस्तावित करता हूं। मैं आभारी हूं सीएल वर्मा जी का और ख़ासतौर से राष्ट्रीय माननीय Akhilesh Yadav का। उन्होंने हमें उचित समझा और लड़ने के लिए कह दिया। खाली कहा नहीं बल्कि पूरे पार्लियामेंट के कार्यकर्ताओं को बुला के समझाया, जाइए आर के चौधरी जिताइए।
बसपा से भी आपने चुनाव लड़ा है, साथ में कांग्रेस से भी पहले चुनाव लड़ चुके हैं। अभी का माहौल क्या देखते हैं, क्योंकि ये समीकरण आप लगातार इसको भी टैकल किया है और इसका एक बड़ा जो वोट बैंक जो पहले आपके साथ रहा वो अभी तक है। अभी आगे जो वोट बैंक जो पहले नंबर पे कौशल किशोर किस तरीके से इसको टैकल कर रहे हैं?
देखिए, हमें माना जाता है मानवर कांतराम जी के चेलों में से नंबर 1 पे। और सन 84 में जब बसपा बनी थी, खाली अनाउंस हुआ था, तो हमें अम्बेडकर नगर लड़ा दिया था और मैं मोटरसाइकिल से लड़ने गया था, लेकिन तब INDIA में चौथी पोजीशन आ गई थी। और फिर 89 में मैं टिकट भर लिया फैजाबाद से, फिर अच्छा वोट पा गया। फिर 91 में फिर टिकट अपने आप भर लिया, फिर अच्छा वोट पा गया। सन 93 में लखनऊ आया और प्रदेश का बसपा का कोऑर्डिनेटर बनाया गया। और यहाँ सीधे जब सरकार बन गई तो आर के चौधरी बिना इलेक्शन लड़े सीधे कैबिनेट मिनिस्टर बन गए। और इलेक्शन लड़ने गए बाद में इलाहाबाद, वहाँ जीत के आए। और फिर 3 बार लगातार जीते लखनऊ में, मोहनलालगंज में। तो निश्चित तौर हमारा समझा हुआ क्षेत्र है, हमें वोट मिलता है। आप ही ने कहा कि जब बसपा के टिकट लड़े तो सेकंड पे आ गए, अच्छा वोट मिला। और जब कांग्रेस के टिकट पर लड़े तो वोट तो सिमट गया। उस बार मैं इसलिए लड़ा था कि हमारे कार्यकर्ता बसपा कैंडिडेट था, इसलिए हम बसपा में उसमें चले गए थे, इसलिए हमारे कार्यकर्ता छटक के बसपा ज्वाइन कर रहे थे। तो मैंने इसलिए लड़ा कि अगर कांग्रेस में भी लड़ जाएंगे तो हमारे वर्कर जो चले गए चले गए लौट सकते हैं, लेकिन जो अब ना जाने पाएँ, रुके रह जाएं, वही आधार होगा। मैं लड़ गया और लगभग 61,000 वोट पा गया।
4 बार आप मंत्री भी रहे हैं।
जी हाँ, 4 बार मंत्री रहे।
बात करें बसपा को लेकर के तो एक यहाँ पर कोर वोटर बसपा के भी रहता है, आप मंत्री भी रहे हैं और बसपा से आपने चुनाव भी लड़ा है, और वो वोटर महत्वपूर्ण हो जाता है जो बसपा का कोर वोटर है। यहाँ पर आपने कहा छिटक करके भी चला गया था, इस बार समाजवादी पार्टी से लड़ रहे हैं तो वो जो वोटर, जो कोर वोटर mayawati का रहा है या बसपा का रहा है, उसके लिए, क्योंकि लगातार आप फील्ड पर बने रहे, उसके लिए क्या कुछ कहेंगे?
अब जितना रोल आर के चौधरी का है उससे अधिक रोल है माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav का, कि उन्होंने अपना पीडीए बना लिया। पी माने पिछड़ा, डी माने दलित, ए माने अल्पसंख्यक। और यही इकट्ठा किया था माननीय कांतराम जी ने। वो बनाया था बहुजन समाज, और बहुजन समाज के बलबूते बनाया था बहुजन समाज पार्टी। तब लोग नारा लगाते थे हम लोग कि जो बहुजन की बात करेगा वो दिल्ली से राज करेगा। अगर माननीय Akhilesh Yadav ने उन्हीं को इकट्ठा करके पीडीए बनाया है तो नारा बदल गया कि जो पीडीए की बात करेगा वो दिल्ली से राज करेगा। एक आंदोलन है, माननीय कांशीराम शुरू किया था कि देश के अगड़े वर्ग के लोग आगे बढ़ें, लेकिन जो समाज दबा है, कुचला है, पिछड़ा है, पिछड़ा गया है, जिसके साथ सरकारी गैर सरकारी नौकरियों में भागीदारी नहीं है, उसको भी आगे बढ़ के बराबरी और इंसानी ज़िंदगी जीने का मौका मिलना चाहिए। तो वही पीडीए है। अब पहले नारा लगता था कि कमज़ोर समाज भी आगे बढ़ के उच्च वर्ग बराबर आ जाए। अब उस नारे में था कि बाबा तेरा मिशन अधूरा, क्योंकि संविधान बनाया बाबा साहब अम्बेडकर ने, बाबा तेरा मिशन अधूरा, कांशीराम करेंगे पूरा। अब नारा लगता है बाबा तेरा मिशन द्वारा माननीय Akhilesh Yadav करेंगे पूरा।
पब्लिक के सबसे बड़े मुद्दे यहाँ पर क्या हैं? क्योंकि सबसे ज़्यादा यहाँ पर मैंने देखा जब फील्ड पर जब मैं गया हूँ तो वहाँ पर दलित हैं, पिछड़े हैं, अल्पसंख्यक, जिसकी पीडीए की लगातार जो Akhilesh Yadav बात करते हैं, वहाँ पर बड़े मुद्दे आपसे क्या बात कर रहे हैं?
दो तरह की बातें हैं। एक तो सामाजिक बदलाव कि लुटे पिटे पिछड़े पिछाड़े गए कमजोर लाचार भी आगे बढ़ के इस देश में बराबरी और इंसानी जिंदगी जीने का मौका पाने लगे। ये संवैधानिक व्यवस्था है, नहीं हो रहा है। 74 साल से ज़्यादा गुजर गया, अब तक हो जाना चाहिए था। दूसरा है पूरा देश परेशान है, खाली मोहनलाल लोकसभा क्षेत्र नहीं, नौजवान नौकरी तलाशता पढ़ लिख के तैयार है, लेकिन पेपर लीक आउट हो जाता है। आखिर कोई बड़ी साजिश तो है। और जिन लोगों ने पेपर लीक करने में पैसा लेके हरकत किया है, नाम उजागर हो गया है, वो सब सब बीजेपी कार्यकर्ता है। ऐसे वो लोगों की छानबीन क्यों नहीं करती बीजेपी? और दूसरे तमाम डिपार्टमेंट वहाँ निकलनी चाहिए, नहीं निकलती। तो नौजवान परेशान है, देश का किसान परेशान है, देश का मजदूर परेशान है, देश का जो छोटे कारोबारी हैं वो सब परेशान हैं। तो निश्चित तौर पे हर वर्ग चाहता है परिवर्तन और INDIA गठबंधन के नाम पे इकट्ठा हो रहा है। हम लोग कोशिश करेंगे कि अगली बार सरकार अब एनडीए के न बने बल्कि INDIA के बने।
एक क्षेत्र के भी प्रश्न है, क्षेत्र से भी प्रश्न है, गौशालाओं को लेकर के लगातार Yogi adityanath बात करते रहे, बड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट रहा है। अचरा मऊ की मैं बात कर लूं या भवा खेड़ा की बात कर लूं, बलसिंह खेड़ा की बात कर लूं, आपके लोकसभा में ही है, मुख्यमंत्री आवास से ज़्यादा दूर नहीं, लेकिन वहां पर गायों की स्थितियां काफ़ी दिक्कत वाली है और वहां के जो लोग हैं काफ़ी परेशान हैं। अगर सांसदी अगर आपके पास आती है तो उस क्षेत्र के लिए क्या कर रहे हैं?
देखिए, ऐसा है, उस क्षेत्र की बात नहीं, बात है पूरे प्रदेश की। जो योगी ने फैसला लिया है कि गौशाला बनवा के गाँव को वहाँ रखना कहीं भी बेहतर प्रबंध नहीं है। आप जानते हैं कि गायें मर जाती हैं और रात में ट्रक लगा के उसको जाके गड्ढे में फेंक देते हैं, तो ये तो एक तरह से वो है, बहुत ख़राब काम है ना। तो निश्चित तौर पे ये व्यवस्था लग नहीं पाएगी। ये सही है कि गाय को लोग गौ माता कहते हैं, उनकी सुरक्षा रक्षा होनी चाहिए, लेकिन जो तरीका अपनाया है कि बजट कम देते हैं, भूसा का पैसा खा जाता है, अधिकतर जो बिचौलिया खा जाते हैं, तो इससे सुरक्षित नहीं है। प्रयास होने चाहिए कि खेत भी सुरक्षित रहें, किसान सुरक्षित रहें, लेकिन गाय भी सुरक्षित रहें। निश्चित तौर पर व्यवस्था बदलने का प्रयास करेंगे।
आखिरी प्रश्न है इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर के, क्योंकि लगातार पूरे देश में धीरे धीरे चर्चाएं बन रही है और सुप्रीम कोर्ट ने भी एक नकेल कसने का काम किया है, सब कुछ लीक करना पड़ेगा। बीफ बेचने वाली कंपनियों से चंदा लिया जाता है, पाकिस्तान से चंदा आता है, क्या क्षेत्र की जनता में इसको लेकर के कोई बातचीत स्टार्ट हुई है? क्या बातचीत करते हैं लोग?
और नारा लगने लगा पब्लिक में कि ना खाता ना बही, मोदी जो कहते हैं वही सही।
तो वही कानून है, जो नेता इस देश में कोरोना भगाने के लिए ताली पिटवा भगाता है, कुछ भी कर सकता है। तो निश्चित तौर पे मुझे लगता है कि संविधान के अकॉर्डिंग देश में पढ़े लिखे लोगों को आगे आना चाहिए और क्या सही है क्या गलत है, क्या फैसला होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, इस पर ध्यान देना चाहिए। एक नेता जो कहते हैं सही कैसे हो जाएगा? तो निश्चित तौर पे ये पब्लिक को सोचना है और इस पर पब्लिक सोच रही है।
बिल्कुल, आखिरी में क्षेत्र की जनता, क्योंकि सभी देख रहे हैं आपको, क्षेत्र की जनता के लिए क्या कुछ कहेंगे?
भाई एक नारा हमारा पुराना था जो पब्लिक ने लगाया है कि एमएलए लड़ते थे जीतते थे तब भी नारा था, एमपी लड़ रहे हैं जीतेंगे तब भी नारा रहेगा कि बिजली पानी सड़क अधूरी आर के चौधरी करेंगे पूरी।
बिजली पानी सड़क अधूरी आरके चौधरी करेंगे पूरी। तमाम सारी बात हुई, कैसी लगी आपको कमेंट बॉक्स में लिखते रहिएगा। मोहनलालगंज सीट से प्रत्याशी हैं समाजवादी पार्टी के कौशल किशोर, दूसरी तरफ काफी जबरदस्त टक्कर देखने को मिलेगी। जुड़े रहिएगा 4PM news network के साथ ग्राउंड रिपोर्ट के लिए, और ग्राउंड से जुड़े हुए नेताओं के पास मैं पहुंचाता रहूंगा आपको। कमेंट बॉक्स में लिखते रहिएगा पूरी ये रिपोर्ट कैसी लगी आपको, और वीडियो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा शेयर जरूर करिएगा। मैं हूं क्षितिज कांत, कैमरा पर्सन शुभम के साथ। धन्यवाद।